हेलो फ्रेंट्स आज हम हमारी ग्रामर सीरीज का अगला भाग देखेंगे जिसमें हम बात करेंगे फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस की इससे पहले हम फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के बारे में सीख चुके हैं आज हम सीखेंगे फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस के बारे में इस खेल रहे होंगे वह घर जा चुके होंगे को घर जा रहे होंगे तो इस तरह मुलत कर दो किम पहले ही बात कर चुके हैं किस तरह से continuous tense में हमेशा ही ing form आता है और perfect में वर्ब का third form आता है तो इसमें कौन से नियम आते हैं आए देखते हैं अफर्मेटिव में subject है will के साथ में बी आता है और वर्ब में ing form और object future indefinite में सिर्फ बिल और वर्ब का first form आता था इसमें बी और वर्ब का ing form आएगा उसी तरह से नेगेटिव वाले में subject will not be यह यहां ध्यान रखना है क्या जब डेगेटिव होगा तब हमें इतना जय लगना है कि will और वी के बीच में not आएगा ठीक है उसके बाद वर्ब में ing form आता है और object आता है इसके एक्जांपल देख लेते हैं जैसे राम विल बी रीडिंग बुक राम किताब पढ़ रहा होगा तो रहा होगा राम विल बी रीडिंग बुक दूसरा एक्जांपल वी विल बी राइटिंग लेटर हम पत्र लिख रहे होंगे यह assumptions होते हैं मतलब कि future में कौन सी चीज हो रही होगी उसके बारे में हम बात करते हैं दूसरा लेगेटिव में किताब नहीं पढ रहा होगा तो राम विल नौट बी रीडिंग बूक उसी तरह से वी नौट भी राइटिंग लेटर मतलब हम पत्र नहीं लिख रहे होंगी अब आते हैं इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव हम दौनों चीज़ें एक साथ में लेंगे इंट्रोगेटिव और डब्लुएज क्वेश्चन जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और फिर जब हमें स्पेसिफाई करना हो जैसे जगह है क्यों वाई समय वें क्या वाट कैसे हाओ तो यह जब चीज़ें में बतानी होती है तो हम दब्लुएज फेमिली का यूज करते हैं तो इससे पहले हम पहले नियम देख लेते हैं अब इसमें क्या होगा पहले विल आएगा फि बी सबजेक्ट के तुरंद बात और दो सकता है कि इंट्रोकेटेव में नेगेटिव भी बनते हैं तो सबजेक्ट के बाद में नोट भी और उसके बाद वर्ब में आयंजी फों और अबजेक्ट और डबलुएच वाले मीका होगा पहले डबलुएच क्वेशन में कुछ भ नौट भी प्लस वर्ब में आईंजी फॉर्म और अब्जेक्ट फिर लास्ट में आता है क्वेशन में ऐसा नहीं होता है कि इंट्रोगेटिव हैं तो क्वेशन नहीं पूछे जा सकते हैं है हम यहीं कह सकते हैं कि राम किताब क्यों नहीं पढ़ रहा होगा तो नौट तो आए गई पर वस्त यहीं चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि विल और बी को कहां से सेपरेट करना है सब्जेक्ट के बार में भी आएगा सब्जेक्ट से पहले विल आता है तो इस तरह से हम कि रीडिंग बुक क्या राम किताब पढ़ रहा होगा दूसरा है विल भी वी राइटिंग लेटर क्या हम पत्र लिख रहे होंगे अब सीधी सी बात है इनके अंसर्स हम सीधी तरह से दे सकते हां या ना बस इसके अलावा जब हमें कोई एक्स्प्लेंग करना हो उसके राम कब रीडिंग भुक किताब पढ़ रहा होगा तोर्फ कंकितब पढ़ रहा होगा तो आपको किसाम को रात में दिन में आक जर दो अभुलम पर बाइंग करने के बादए आस दब politiques omega-3 अक्यों पत्र लिख रहे होंगे पाती 75 कोई ना कोई बचय है और बचय कोई क्लेरिफाई करने के बाद आप तभी उसका अंसर सही से दे सकते हैं इसी तरह से अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव में भी आपको यह जीज़ रहनी है कि सब्जेक्ट के बाद में नौट लगाके आपको प्वेशन बना देना है अब सबसे बड़ी चीज़ यह सिर्फ एक्जामपल है आपको ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है जिससे आपकी यह और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए कमेंट करिए और सब्सक्राइब तो चैनल थैंक यू